और आइए बुलेटिन में अब बात मौसम की। उत्तरी भारत के राज्यों में लोगों को इन दिनों गलन भरी बर्फीली सर्दी के दौर से गुजरना पड़ रहा है। घने कोहरे और गिरते तापमान से मुसीबतें बढ़ गई हैं। जनजीवन खासा प्रभावित हो रहा है। आने वाले तीन दिन तक शीतलहर ऐसे ही चलेगी, जिसकी वजह से कोल्ड डे की स्थिति बनी रहेगी। एक तरफ जम्मू कश्मीर और लद्दाख जैसे पहाड़ी इलाकों में मौसम शुष्क रहा, जबकि मैदानी इलाकों में रह रहे लोगों को भीषण सर्दी का सामना करना पड़ रहा है। भारतीय मौसम विभाग I am D के अनुसार उत्तर भारत के राज्यों में सर्दी का सितम फिलहाल नहीं रुकने वाला। साथ ही लोगों को कड़ाके की सर्दी के साथ घने कोहरे से भी जूझना पड़ेगा। पूर्वोत्तर के कुछ इलाकों में बारिश की संभावना भी जताई गई है। तमिलनाडु के कुछ इलाकों में बारिश होने के आसार बन रहे हैं। इधर राजधानी दिल्ली एन सी आर में इन दिनों भीषण सर्दी बढ़ रही है। दिल्ली में जहां न्यूनतम तापमान नौ डिग्री तक जा सकता है। दिन भर कोहरा छाए रहने की संभावना है। I am D की ओर से शनिवार के लिए ऑरेंज अलर्ट जारी किया गया है। लोगों को शीतलहर का सामना भी करना पड़ सकता है। इस कारण और ज्यादा ठंड बढ़ेगी। वहीं इधर राजस्थान, पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड के कुछ हिस्सों में घना कोहरे की आशंका जताई जा रही है। हिमाचल प्रदेश, सिक्किम, बिहार, ओडिशा, असम, पश्चिम बंगाल के पहाड़ी हिस्से और मेघालय, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम और त्रिपुरा में घना कोहरा छाया रहेगा। इन इलाकों में घने कोहरे के कारण विजिबिलिटी भी कम रहेगी। राजस्थान, पंजाब, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश और मध्य प्रदेश में शीतलहर चलने वाली है। तो वहीं उत्तराखंड के कुछ इलाकों में तापमान शून्य से नीचे भी जाने की आशंका जताई गई है। समूचे उत्तरी भारत में इन दिनों कड़ाके की गलन भरी सर्दी और कोहरे का सितम बरकरार है। दिल्ली एन सी आर क्षेत्र में घने कोहरे की वजह से कम विजिबिलिटी है, जिस कारण दिल्ली के इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर कई फ्लाइट देरी से चल रही हैं। साथ ही कुछ फ्लाइट्स को रद्द भी करना पड़ा है। यानी कोहरा और उसकी वजह से विजिबिलिटी कम है, जिसके चलते कई फ्लाइट्स को रद्द करना पड़ रहा है, तो कई का टाइम बदला जा रहा है और फ्लाइट में देरी होने की वजह से परेशानी यात्रियों को हो रही है।